और एक और बड़ी खबर यहां पर लालु यादव के तब्यद बिगड़ गई है दिल की बीमारी के चलते उन्हें मुंबई ले जाया गया है आज एहम दिन बिहार में जहां पे दस सीटों पर उप्चुनाव के नतीजे आने हैं और यहां पे हर पार्टी अपने अपनी जीत का दावा कर रही है ऐसे में यहां पे जो सुखवगाहट है सियासी वो काफी तेज है बिहार में लेकिन इस पीच खबर यह कि लालु प्रसाद यादव की तब्यद बिगड़ गई है दिली से उन्हें मुंबई ले जाया गया है और बताय जा रहा है कि दिल की बीमारी के च बिल्कुल देखेर जो अभी तक जांकारी मिली है उसके मताबिक लालु जादव कल रात में ही दिली से मुंबई गये हैं और उनका चेक अप हुआ है कहा यह जा रहा है जो जानकारी मिल पाई है घरवालों के मुताबिक उसमें हाट के भालम में शिकुडान आasaki जिसकी दिय पर गई थी हलांकि ये भी कहा जा रहा है कि ये पहले से रूटीन चेक अप तैय था जब 21 तारीक को बिहार से लालो जादो दिल्ली गए थे उसमें ही ये तैय किया गया था कि वो मुंबाई जाएंगे लेकिन इस वक्त पर मुंबाई जाना कहीं न कहीं सवालों के घेरे में ह क्योंकि ये कहा जा रहा है कि आज जो रिजल्ट आना है उसमें नेताओं की धड़कन बढ़ी होई है और ऐसे में लालो जादो का तवियत खराब हो जाना कहीं न कहीं जो है वो सवाल खड़े कर रहे हैं हाला कि लालो जादो कब उहां से ठीक होकर आएंगे उनके कारे करता और उनके परिवार वालो को इस बात का इंतिजार है और लगातार रावडी देवी जो हैं अपने जो परिजन जो घर के लोग वहाँ पर मौजूद हैं उनसे संपर्क बनाई हुई है और कोसिस ये की जा रहे है कि लालो जादो जितना जल्दी हो सके खीक होकर पटना वाप उसके बाद से लालो जादो दिली गये थे उस समय भी रूटीन चेक अप हुआ था जैसा कि परिवार वालों का कहना था लालो जादो ने खुद कहा था कि वो दिली जा रहा है रूटीन चेक अप के लिए और ये भी जो तबियत बिगड़ी है कहीं ना कहीं इसको भी दिल्ली से मुंबई जाना पड़ा तो कहीं न कहीं लालो यादों की तबियत ज्यादा खराब है यही वज़ा है कि मुंबई से उन्हें दिल्ली सिफ्ट किया गया हाला कि परिवार वालों के तरफ से यह जरूर कहा जा रहा है कि वो जल्दी ठीक हो जाएंगे और लगातार ज इतने भी बिहार के आरजेडी के नेता है वो परिवार वालों से संपर्क बनाये हुए है कि लालो यादों का क्या हाल चाल है इसकी जानकारी मिलती रहे जी बिल्कुल चंद्रमों नजब बनाए रहे कि आपसे पलपल का प्डेट रहेंगे तिलाल जानकारी के लिए आपका अपस्टों